नमस्कार जोहार, मैं हूँ श्रुति कुमारी और स्वागत है आपका aurbhihairahayein की इस कड़ी में। दूरदर्शन के इस कार्यक्रम में हम आपको करियर से जुड़ी सारी बातें बताते हैं। आज हम आपसे बात करेंगे डिज़ाइन थिंकिंग और सोशल इनोवेशन के विषय में। डिज़ाइन थिंकिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आप जो भी प्रोडक्ट बनाते हैं उसको यूज़ करने वाले जो अ, हमारे ह्यूमंस हैं उसको उसके ऊपर फोकस करके वो प्रोडक्ट बनाया जाता है। जब हम ऐसा कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो वो और बेहतर तरीके से निकलता है, पर जब हम डिज़ाइन थिंकिंग को सोशल इनोवेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वो और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है। पर ये होता क्या है, ये दो डिज़ाइन थिंकिंग का क्या मतलब है, सोशल इनोवेशन का क्या मतलब है, इसमें हम अपना करियर कैसे बना सकते हैं, इन सब के विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर रोहित। रोहित आईआईएम रांची के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। प्रोफेसर रोहित, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद मुझे यहाँ बुलाने के लिए।
जी, सो प्रोफेसर रोहित, सबसे पहले तो हम इससे शुरुआत करते हैं इस को समझने में कि आखिर डिज़ाइन थिंकिंग क्या होता है और सोशल इनोवेशन क्या होता है।
जैसे आपने बताया कि डिज़ाइन थिंकिंग एक प्रोसेस है, तो अगर आप संक्षिप्त में जानना चाहें कि डिज़ाइन थिंकिंग क्या है, तो ये एक बेसिकली एक ह्यूमन सेंटर्ड अप्रोच है इनोवेशन करने के लिए।
जी। जी।
जैसे हम लोग मैनेजरियल थिंकिंग की बात करते हैं, वैसे डिज़ाइन थिंकिंग भी आज के समय में बहुत ज़रूरी एक कॉन्सेप्ट है।
जी।
और इसमें क्या होता है कि आप एक प्रोसेस फॉलो करते हैं जो आइटरेटिव होता है।
जी।
बहुत बार क्या होता है, जब आप मैनेजरियल थिंकिंग की बात करते हैं तो आप एक लीनियर वे में सोचते हैं, बट डिज़ाइन थिंकिंग में क्या है कि आप वो एक आइटरेटिव वे में एक्शन ओरिएंटेड अप्रोच में सोचते हैं।
जी। जी।
तो जैसे मैं आपको बताऊं, जैसे अगर आप डिज़ाइन थिंकिंग देखोगे तो उसमें कुछ कुछ स्टेप्स होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं।
जी।
जैसे सबसे पहले होता है कि उसमें आपको एम्फेथाइज करना पड़ता है यूज़र्स के साथ। जैसे आपने बोला कि जिनके लिए आप बना रहे हो उनके बारे में समझना, उनके बारे में जानना, तो उसमें बहुत एम्फेसिस होता है कि आप ऑब्जर्व करें पहले कि आप किसके लिए वो सोल्यूशन या प्रोसेस वो बनाना चाह रहे हैं।
यूज़र्स के नज़रिए से। जी। जी। जी।
और जब आप वो करते हैं तो उसके बाद फिर क्या होता है, फिर आप वो डिफाइन करते हैं। तो बहुत बार क्या होता है, जब आप नॉर्मली कोई चीज़ का सोल्यूशन ढूंढना चाहते हैं तो आप उसके बारे में आइडिएट करके उसको बना देते हैं।
जी।
बट डिज़ाइन थिंकिंग में क्या होता है कि आप सबसे पहले उसको एम्फेथाइज करते हैं यूज़र के साथ, फिर आप डिफाइन करते हैं प्रॉब्लम को कि क्या ये एक्चुअली ये प्रॉब्लम है कि इसका रूट कॉज कुछ और है और उसका प्रॉब्लम कहीं और है।
जी। एक प्रॉब्लम है। है, राइट।
उसके बाद फिर आप आइडिएशन स्टेज में जाते हैं। आइडिएशन स्टेज में आप बहुत डिफरेंट टूल्स और टेक्निक इस्तेमाल करके उसको आइडिएट करते हैं।
जी।
आइडिएट करने के बाद फिर आप प्रोटोटाइप स्टेज में जाते हैं, जहाँ पे आप उसका एक प्रोटोटाइप बनाते हैं और फिर उसके बाद फिर आप उसको इम्प्लीमेंट और एग्जीक्यूशन में ले जाते हैं।
जी।
तो डिज़ाइन थिंकिंग जो है वो अपने में एक बहुत ही डिफरेंट अप्रोच को फॉलो करते हुए, जैसे जैसे नाम डिज़ाइन थिंकिंग है तो वो डिज़ाइनर्स के टूल किट से आप कुछ चीज़ें लेकर आप मैनेजरियल उसके सोल्यूशंस को ढूँढने की कोशिश करते हैं, तो वो एक डिज़ाइन थिंकिंग कॉन्सेप्ट है।
लेकर। जी।
बात करें अगर सोशल इनोवेशन की, तो आप देखेंगे कि you know जो भी हमने डेवलपमेंट देखा है, you know अगर आप बिजनेस में देखो या अगर आप गवर्नमेंट का भी काम देखो, तो वो फोकस करते हैं कि हमें लोगों को बेनिफिट्स पहुंचाने हैं।
जी। hmm.
बट बहुत बार क्या होता है कि उसका जो एक्सेस और रीच है वो आ, कुछ लोगों को तक नहीं पहुंच पाता है।
जी। जी।
और फिर क्या होता है कि जो बिजनेसेस है वो नॉर्मली अपने प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पे काम करते हैं, तो वो बहुत बार होता है कि कुछ कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिनमें ना ही कॉर्पोरेट फोकस कर पाता है ना ही गवर्नमेंट फोकस कर पाती है।
जी।
तो बट उन उनके लिए कुछ तो करना है, तो इसके लिए फिर सोशल इनोवेशन जो कॉन्सेप्ट है वो ये बोलता है कि आप कैसे जो पुअर अगर है या जो जिनके पास वो एक्सेस नहीं हो पा रहा है, उनके लिए आप क्या वो सोल्यूशन उस तक तक पहुंचा सकते हैं कि नहीं पहुंचा सकते हैं।
जी।
सो, अगर आप देखेंगे you know world over social innovation पे बहुत सारे काम हो रहे हैं। एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल जो मेरे अभी दिमाग में आ रहा है सोशल इनोवेशन इनोवेशन पे, अगर आप बांग्लादेश में देखेंगे जो ग्रामीण बैंक का जो आइडिया है, मोहम्मद यूनुस को इसके लिए शायद नोबेल पीस पुरस्कार भी मिला था, तो उन्होंने ये सोशल इनोवेशन से एक तरह से प्रूव करके दिखाया है कि अगर आप इंडिविजुअल भी चाहे तो आप कैसे एक आइडिया को लेके उसको आइटरेटिव प्रोसेस में फॉलो करते हुए उसको आप ऐसे लार्ज स्केल में ले जाए जहाँ पे वर्ल्ड ओवर आपको लोग देखें और मतलब आपसे लर्न करने की कोशिश करें।
जी। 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 समझ जी, कोशिश करें। जी।
तो अगर आप सोशल इनोवेशन देखोगे तो द फोकस वहाँ पे जो इंटेंट जो है वो सोशल प्रॉब्लम से उसको सॉल्व करने के लिए रहता है, और डिज़ाइन थिंकिंग जो एक प्रोसेस और एक जो टूल है उसको आप इस्तेमाल करके आप सोशल इनोवेशन को ला सकते हैं।
जी। सो, हम ये कह सकते हैं कि डिज़ाइन थिंकिंग हमारे लिए एक प्रोसेस है जो सोशल इनोवेशन करने में हमारी मदद करता है।
जी बिल्कुल।
जी।
या
अ, तो जैसा आपने बताया पहले तो डिज़ाइन थिंकिंग आपने हमें समझाया कि ये एक प्रोसेस है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है जो हमको फॉलो करना होता है। पहला उसका स्टेप होता है कि हम एम्पथाइज़ करना सीखें हमारे यूज़र्स के साथ कि अगर हमारा यूज़र्स कोई प्रॉब्लम के थ्रू जा रहा है तो वो क्या प्रॉब्लम है और वो किस तरीके से कि फ़ील कर रहा है अपने प्रॉब्लम्स को देखने के बाद, राइट।
या
उसके बाद उसको डिफ़ाइन करना कि आखिर प्रॉब्लम क्या है, डिफ़ाइन करना आई थिंक बहुत ज़रूरी है जो आपने बताया। आइडिएट करना, प्रोटोटाइप करना। सो बेसिकली एक मैनेजेरियल प्रोसेस है जो डिज़ाइनर्स से uh, थोड़ा बहुत लेकर हम ये पूरा प्रोसेस तैयार करते हैं ताकि
हाँ, तो इसमें हाँ, सो ये बिल्कुल ये मैनेजरियल आज आज अगर आप देखोगे जितने भी हमारे एमबीए कोर्सेज होते हैं उसमें ये जो सब्जेक्ट है डिज़ाइन थिंकिंग उसको इंक्लूड किया गया है।
जी।
एंड बट इसमें क्या होता है कि हल्का सा एक डिफरेंस है जो नॉर्मली मैनेजरियल थिंकिंग में नहीं बात की जाती है।
जी।
जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं और ये एग्जांपल हम अपने क्लासेस में भी डिस्कस करते हैं। जैसे बहुत बार क्या होता है कि जैसे एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल है ओरल बी का।
ओरल बी, ओके।
हाँ, तो उसमें जैसे वो जो टूथ टूथब्रश जो होते हैं बच्चों के लिए, तो नॉर्मली क्या हुआ करता था कि जो हम लोग नॉर्मल टूथब्रश जो बड़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं, अगर आपको कहा जाए कि आप बच्चों के लिए आप उसको बनाइए, तो नॉर्मल मैनेजरियल टेंडेंसी होगा कि ठीक है आप उसका साइज़ छोटा कर दीजिए, या छोटे बच्चे के लिए छोटा इस्तेमाल करने के लिए काम आएगा।
हम्म। जी। बनाइए, राइट। राइट। हम्म।
बट तो फिर कंपनीज ने वो फॉलो किया, उन्होंने छोटा टूथब्रश बनाया बच्चों को रखते हुए, बट उसका जो सेल्स एक स्तर पे आके रुक गया।
जी। जी।
फिर कंपनी ने सोचा कि अब हम क्या करें, क्या इनोवेट करें इसमें कि हमारा जो सेल्स है उसको इम्प्रूव हो और प्रॉफिटेबिलिटी आगे बढ़े। तो उन्होंने फिर you know idea करके एक डिज़ाइन कंपनी है, you know San Francisco में है, तो उनसे उन्होंने कोलैबोरेट किया और उनको बोला कि आप डिज़ाइन थिंकिंग की बात करते हैं, आप क्यों नहीं आप इसको इस्तेमाल करके हमें हेल्प कीजिए इस प्रोडक्ट को और इनोवेट करने में।
ji. जी।
तो जैसे आपने बताया कि अभी जो हमने बात करें कि जो प्रोसेस है कि आपको एम्फेथाइज करना है, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सबसे पहले तो एम्फेथाइज करना शुरू किया छोटे बच्चों के साथ।
जी। छोटे बच्चों के साथ, जी।
तो उन्होंने देखा कि छोटे बच्चे ब्रश कैसे करते हैं अपने दांतों को, और जब उन्होंने ऑब्जर्व किया, बहुत ही क्लोजली एम्फेथाइज किया, ऑब्जर्व किया, तो उनको रियलाइज़ हुआ कि जो बच्चे होते हैं उनके हाथों में वो स्ट्रेंथ होता नहीं है।
हम्म।
तो जब भी वो ब्रश को पकड़ते हैं तो वो अपने पाम से पकड़ के वो you know कोशिश करना चाहते हैं।
जी। राइट, ब्रश करते हैं, राइट।
तो, तो उस इंसाइट से उन्होंने फिर क्या किया, उन्होंने कहा कि हमें जो, जो बच्चों के ब्रश का जो हैंडल होता है उसको जैसा और ग्रिपी और जैसा थिक बनाना पड़ेगा।
राइट।
तो वो इंसाइट लेते हुए उन्होंने बनाया और फिर भी उन्होंने रियलाइज़ किया कि उनका जो सेल्स था, जो प्रॉफिट था, वो सब आगे बढ़ा। और इसका बेनिफिट वो डिज़ाइन थिंकिंग प्रोसेस को देते हैं कि बिकॉज़ उन्होंने एम्फेथाइज़ किया, उस बच्चे के नज़रिए से देखा कि जो प्रोडक्ट को इस्तेमाल करना है।
जी।
तो वो एक एग्जाम्पल है बहुत अच्छा, जिसमें कि नॉर्मली आप मैनेजरियल अगर आप अप्लाई करोगे तो शायद आप वो चीज़, छोटे चीज़ों को आप इग्नोर कर दो या आप ध्यान ना दो।
राइट।
दूसरा एग्जाम्पल मेरे ध्यान में आ रहा है, अगर आप देखोगे G E health care, General Electric का हेल्थ केयर, तो वो लोग मेडिकल इक्विपमेंट बनाते हैं, एम आर आई मशीन भी वो लोग बनाते हैं।
हेल्थ केयर, राइट। बनाते हैं।
तो उसमें उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया कि खासकर अगेन बच्चों को लेके आ रहा हूँ इसमें, कि जब बच्चे हॉस्पिटल में जाते हैं वो ऐसे ही डरे रहते हैं, और जब वो एम आर आई मशीन के सामने खड़े होते हैं तो उनको और डर लगता है।
हम्म, हम्म। लगता है, राइट।
तो उन्होंने फिर कहा कि क्या हम डिज़ाइन थिंकिंग को इस्तेमाल करके इस जो, जो जो पूरा एक प्रोसेस है बच्चों के लिए वहाँ पे जाना, उसको इम्प्रूव कर सकें।
राइट।
तो जब उन्होंने इसमें अप्लाई किया तो उन्होंने फिर क्या किया, उन्होंने एक बहुत ही इनोवेटिव प्रोसेस निकाला। उन्होंने कहा कि एक पायरेट शिप है जहाँ पे वो बच्चे जाके बैठ के अपना स्कैनिंग करा सकते हैं।
जी।
तो अब आप सोचिए कि जो बच्चा है जो हॉस्पिटल जा रहा है और जब वो एम आर आई रूम के अंदर घुस रहा है, वो देख रहा है कि एक तो पूरा एक कार्टून फिगर बने हुए है और एक पायरेट का शिप है जहाँ पे वो जाके बैठने जा रहा है।
ओह वाह, हम्म। राइट।
तो उसका वो जो एंग्जाइटी और जो ट्रॉमा जो रहता है वो बहुत ही हद तक कम होके एंड वो बहुत ही रिलैक्स वे में जाके वो you नो, तो उसमें उन्होंने देखा कि पहले उनको करीबन अस्सी प्रतिशत बच्चों को सिडेट करना पड़ता था वो प्रोसेस के जाने के लिए।
हाँ, राइट, रिलैक्स्ड वे में वो जा पाते हैं, राइट। ओह। के जाने के लिए राइट।
बट जब इन्होंने डिज़ाइन थिंकिंग को अप्लाई किया, उसको यूज़र फ्रेंडली बनाया, उसको समझ के बनाया कि बच्चे को कैसे उसमें डील करना चाहिए, तो उनका वो 80 परसेंट से रिड्यूस हो गया टेन परसेंट तक आ गया।
ओह वाह,
तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है जहाँ पे आप देखोगे कि डिज़ाइन थिंकिंग के एप्लीकेशन से आप बहुत कुछ ऐसा डिस्कवर करते हो जो अदरवाइज मिस हो जाता है।
मिस हो जाता है, राइट।
और अगर आप मैनेजरियल प्रोसेस की बात करो तो इसमें तीन चीज़ें हैं जो बहुत ही डिस्टिंक्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला तो ऑफकोर्स एम्पैथाइज है।
हम्म।
बहुत बार क्या होता है, हम जब एम्पैथी की बात करते हैं तो ये बोलना आसान होता है कि आप एम्पैथाइज करो, बट जो रियल एम्पैथी होता है उसके उसको अगर आप अचीव करना चाहो तो बहुत मुश्किल है।
एम्पैथाइज करो, राइट। अचीव करना चाहते हो, राइट, एब्सोल्युटली,
अब इसमें मैं एक और एक एग्जांपल देता हूँ। You know कुछ महीने पहले मैं अपने फैमिली के साथ एक ट्रिप पे गया था, वेकेशन पे, नॉर्थ ईस्ट में गया था। और वहाँ से हम लोग जो वापस आ रहे थे तो हमारे साथ हमारा ड्राइवर था, हमने उसको पूरे फुल दिन के लिए बुक किया हुआ था और उसके लिए हम कस्टमर्स थे तो वो हमें लेके जा रहा था।
right, राइट,
बट अचानक क्या हुआ कि अचानक से ऐसा लगा कि कुछ चीज़ आके शायद शीशे से, गाड़ी के शीशे से लगा और आ, कुछ बिखर गया।
शीशे से, राइट,
तो उसने क्या किया, उसने तुरंत जाके गाड़ी को रोका और वो उतर के भागा और मैं मैं डर गया कि ये क्या हुआ, है ना।
राइट, राइट,
बट जब मैं भी उतरा और जब मैं देखा तो मैं देखा कि वो पीछे गया, एक छोटा सा पंछी था वो उससे you know टकरा गया था, तो उसने जाके उसको पैम्पर किया, उसको you know ठीक है, और फिर उसको साइड में रख के फिर हम लोग अपने जर्नी में आगे बढ़े।
टकरा गया था गाड़ी से, राइट, ठीक किया, राइट,
तो ये जो एग्जाम्पल है ये दर्शाता है कि एम्पैथी होता क्या है।
राइट,
तो वो जो जो उस ड्राइवर ने जो उस तरह से अपने आप को उस बर्ड, उस पंछी के लिए जो रोके, जो अपने you know even though उस, उसको कुछ उससे मिलना नहीं था, there was no एक्सपेक्टेशन कि आपको कुछ उससे मिलेगा वापस, राइट।
but उसने फिर भी, right, right, right,
तो वो बिल्कुल सेल्फलेसनेस रूप में जाके जो उन्होंने एम्पैथाइज किया उस पंछी के साथ, उसको फिर रियल एम्पैथी बोलते हैं कि क्या आप actually जो भी वो जीव है या जो भी वो आ, अभी तो डिज़ाइन थिंकिंग में नॉर्मली हम लोग ह्यूमन बींग्स की बात करते हैं, पर जो भी उसका यूज़र है उसके लिए क्या आप वो एम्पैथाइज उस उस लेवल पे ला सकते हैं कि आप उसके पेन को, उसके प्रॉब्लम्स को आप समझ सकें और उसके बाद फिर आप सोल्यूशन जो ढूंढना होता है वो शुरू करते हैं।
right, right, but hmm समझ सकें, राइट, वो, राइट,
तो ये एम्पैथी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है जो डिफरेंट है। दूसरा है आइडिएट। तो बहुत बार क्या होता है, हम लोग जब मैनेजरियल थिंकिंग की बात करते हैं तो हम लोग आइडिएशन में क्या करते हैं, हम लोग कहते हैं ठीक है, you look for the best option, कि आप जो सबसे अच्छा ऑप्शन है उसको आप ढूंढो और जब तक आपको वो नहीं मिले आप प्लानिंग अपना ढूंढते रहो।
हम्म ढूंढो, राइट, राइट,
बट डिज़ाइन थिंकिंग में हम वो नहीं कहते। डिज़ाइन थिंकिंग में क्या होता है, हम लोग दो प्रोसेस की बात करते हैं, macro process and micro process.
राइट, जी,
तो जो मैक्रो प्रोसेस होता है उसमें दो चीज़ें होती है, एक होता है डाइवर्जेंट थिंकिंग, एक तो होता है कन्वर्जेंट थिंकिंग।
राइट,
तो डाइवर्जेंट थिंकिंग में क्या होता है कि जितने भी आप आइडिया सोच सकते हैं वो आप डॉक्यूमेंट करो।
जी।
जैसे बहुत बार होता है कि हम लोग जब आइडिया सोचते हैं तो हम बिकॉज ऑफ जो कंस्ट्रेंट्स होती है, जो प्रेशर्स होती है, उसके लिए बहुत सारे out of the box idea नहीं सोचते।
राइट। उसकी वजह से right. राइट।
बट डिज़ाइन थिंकिंग कहता है कि आप out of the box ideas document करो, उसको लिखो, उसको रूल आउट मत करो।
सोचो राइट राइट। इवन हाँ, इवन द वंस जो कॉन्स्ट्रेंट्स के साथ आ रहे हैं उसके स, वो सारे आइडियाज़ भी आपको लिखना ज़रूरी है। जी।
बिल्कुल, और हम लोग हम लोग जैसे हम लोग जब वर्कशॉप करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि आप इमेजिन करो कि आपका कोई भी रिसोर्स कंस्ट्रेंट नहीं है, फिर आप क्या आइडियाज़ ला सकते हो।
राइट राइट। ला सकते हो। जी।
तो फिर क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ब्रेन ब्रेनस्टॉर्मिंग एक टूल है जो हम लोग सिखाते हैं डिज़ाइन थिंकिंग में।
जी।
तो ब्रेनस्टॉर्मिंग के कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं जो फॉलो करते हैं।
जी।
जैसे ब्रेनस्टॉर्मिंग का एक प्रिंसिपल होता है कि आप ना मत बोलिए कोई भी आइडिया के लिए।
जी।
अगर कोई एक बंदा अगर रूम में एक आइडिया दे रहा है तो उसमें आप बट मत लगाइए। बहुत होता है ना कि आपने कह तो दिया बट इसमें ये नहीं हो पाएगा, बट इसमें, तो हम लोग बट का इस्तेमाल नहीं करते।
राइट। ये नहीं हो पाएगा। राइट।
हम लोग कहते हैं कि आप उसको डॉक्यूमेंट कीजिए, लिखिए, और फिर हम लोग ये भी कहते हैं कि आप जो दूसरा आइडिया दे रहा है उसके ऊपर बिल्ड कीजिए।
राइट। हम्म।
अगर आप नॉर्मल मैनेजरियल डिस्कशन देखोगे तो उसमें क्या होता है, बहुत लोग अपने एक्सपीरियंस के थ्रू या अपने जानकारी के अनुसार उसमें कुछ कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं।
राइट।
बट डिज़ाइन थिंकिंग में हम लोग एम्फेसाइज देते हैं कि आप रिस्ट्रिक्शन मत लगाइए। अगर किसी ने जितना उसमें आप बिल्ड करके कर सके आप वैसा कीजिए, तो उससे क्या होता है कि आपके पास एक बहुत interesting pool of ideas generate हो जाते हैं।
आप जितना ज़्यादा वो सोच सकते हैं। राइट। जी। राइट।
बट अब फिर इसमें प्रॉब्लम क्या है कि अब उतने सारे आइडियाज़ को आप इंप्लीमेंट कर नहीं सकते हैं।
कर नहीं सकते।
आपको फिर उसमें से आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन से ऐसे आइडियाज़ है जो आपको you know filter out करके आपके लिए इफेक्टिव है।
जो आपके लिए काम आएँगे। हम्म।
तो उसमें क्या है, उसमें हम लोग तीन चीज़ों की बात करते हैं। जैसे मान लीजिए आपने सौ आइडियाज़ डॉक्यूमेंट तो कर लिए, बट उसमें आगे कैसे बढ़ा जाए, तो हम लोग तीन चीज़ों की बात करते हैं।
हम्म।
सबसे पहले हम बोलते हैं डिज़ायरेबिलिटी, कि इस जो सोल्यूशन आप जो सोच रहे हैं, जो प्रोडक्ट के बारे में सोच रहे हैं, सर्विस के बारे में सोच रहे हैं, उसका डिज़ायरेबिलिटी कितना है, क्या वो एक्चुअली यूज़र्स चाहेंगे कि उनके पास वो सोल्यूशन हो या ना हो।
हम्म। जी। यूज़ करना। राइट राइट।
सो डिज़ायरेबिलिटी एक क्राइटेरिया बन जाती है डिसाइड करने के लिए कौन से आइडियाज़ आपके आगे जाएंगे।
बन जाता है। राइट।
डिज़ायरेबिलिटी के बाद फिर होता है कि वो टेक्निकल फीजिबल है कि नहीं है।
राइट।
बहुत बार क्या होता है कि जब आइडिएशन कर रहे हैं तो आप विशफुल थिंकिंग में चले जाते हैं कि अगर ऐसा होता कि अभी हमारा घर जो है वो मार्स में रहता तो क्या होता।
राइट। <laughs> राइट। बट क्या वो पॉसिबल है?
तो अगर आप इस आइडिया को अगर आप फिजिबिलिटी के लेंस से देखने की कोशिश करेंगे तो फिर आपको रियलाइज़ होगा कि आपका वो अभी टेक्निकल अभी फिजिबल नहीं है, मे बी पचास साल बाद, सौ साल बाद वो पॉसिबल हो जाए, राइट।
देखें। राइट। बट राइट now hmm.
तो फिर अभी जो टेक्नोलॉजीज हमारे पास अवेलेबल है, अभी जो हमारे पास नो how available है, उसमें वो टेक्निकली फिजिबल है कि नहीं है।
जी। राइट।
और फिर थर्ड हम लोग जो लेंस लगाते हैं वो बोलते हैं कि वो वायबल है कि नहीं है, मतलब वो फाइनेंशियली वायबल है कि नहीं।
हम्म।
अगर आप उससे अगर आपने अपने उसमें कुछ कॉस्ट लगाया है तो आप उसको रिकवर करके कुछ सरप्लस बना सकते हो कि नहीं बना सकते हो रिटर्न।
हम्म। हाँ, उसका रिटर्न बराबर आ रहा है कि नहीं?
और जब हम लोग रिटर्न देखते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हम उसको प्रॉफिट के टर्म्स में ही देखें, बिकॉज बहुत बार जैसे आप सोशल इनोवेशन की बात कर रहे हैं तो उसमें हम प्रॉफिटेबिलिटी को ना देखते हुए वैल्यू की वैल्यू को देखते हैं कि आपने उसमें एडिशनल वैल्यू क्रिएट कर पा रहे कि नहीं पा रहे।
जी। टर्म्स में देखें। राइट। राइट, क्या वैल्यू जनरेट हुआ, राइट, कितने लाइफ्स इम्पैक्ट हो रहे हैं उस टर्म्स में भी आई थिंक देखा जा सकता है।
तो वही है कि बिल्कुल बिल्कुल कि उसका जो इम्पैक्ट आप कितने तक आप करना चाह रहे हो, कैसे वो अपने आप में सेल्फ सस्टेनेबल हो जाएगा। बहुत बार क्या होता है जब हम लोग सोशल इनिशिएटिव्स की बात करते हैं तो उसमें फंडर का बहुत रोल रहता है कि अगर फंड्स आया तो प्रोग्राम चलेगा, फंड्स रुक गया तो प्रोग्राम रुक जाएगा।
राइट, राइट, प्रोग्राम रुक जाएगा, राइट,
तो जब हम लोग डिज़ाइन थिंकिंग और सोशल इनोवेशन बात करते हैं, हम लोग कोशिश करते हैं कि सारे कंस्ट्रेंट्स को लेते हुए ये अपने में सेल्फ सस्टेनेबल कैसे हो जाए।
राइट, जी,
तो आपको बाहर सोर्स इनिशियली आपको शायद कुछ फंड्स की ज़रूरत पड़े, बट इवेंचुअली जब वो बिजनेस मॉडल जब रन करना शुरू करे तो अपने से अपने आप को कैसे सेल्फ सस्टेन कर पाए।
तो वो सब, राइट,
तो इसलिए जैसे मैंने मैक्रो माइक्रो सेल की बात की तो वो मैक्रो लेवल पे आपको डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट थिंकिंग आपको साथ साथ करना होता है और उसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जोन आता है।
राइट,
जब वो आप कन्वर्जन करते हैं तो हम लोग उस जोन को you know manage करने के लिए भी फिर ट्रेन करते हैं कि आप कैसे उस उस मोमेंट से शिफ्ट करके फिर आप कन्वर्जेंट मोड में जाए।
जी,
तो कुछ कुछ चीज़ें ऐसी है जो डिज़ाइन थिंकिंग में बहुत ही अच्छे से you know highlight किया हुआ है, जो हमें फोकस करके सोल्यूशन की तरफ आगे बढ़ना होता है।
जी। तो प्रोफेसर आपने काफ़ी विस्तार से हमें बताया कि डिज़ाइन थिंकिंग होती क्या है और कैसे ये हमारे सोशल इनोवेशन में मदद कर सकती है। जी, अब हम समझना चाहेंगे क्योंकि आपने इसको बहुत इंटरेस्टिंग बना दिया है कि डिज़ाइन थिंकिंग क्या है। इसको पढ़ने के लिए एग्जैक्टली क्या पढ़ना ज़रूरी है? जैसे जब हम स्कूल के students की बात करते हैं, अगर वो सोच रहे हैं कि उनको डिज़ाइन थिंकिंग में अपना करियर बनाना है, तो वो क्या सब्जेक्ट्स हैं जो वो पढ़ सकते हैं अपने स्कूल के टाइम पे?
सो, देखिए अभी जैसे अगर आप भारतवर्ष में देखेंगे तो हमारा जो न्यू education पॉलिसी है 2020, तो उसमें मैं हल्का सा ऐसा रिसर्च कर रहा था, देखना चाह रहा था कि किस तरह की एम्फेसिस दिया गया।
जी, हाँ, बीस, राइट,
तो बहुत ही अपने अपने स्तर पर बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉलिसी है।
राइट, एब्सोल्युटली, हाँ,
उसमें अगर आप देखोगे तो उसमें मैं देख रहा था इनोवेशन जो वर्ड है वो करीब 25 बार इस्तेमाल किया गया है।
हम्म,
तो अगर आप नेशनल education पॉलिसी देखेंगे हमारी जो है, उसमें इनोवेशन का जो एम्फेसिस है वो कितनी बार रिपीट किया गया है।
ओह वाओ, <laughs> हम्म, वो बहुत हाई है, हाँ जी,
अगर आप वर्ड सोशल को देखोगे तो वो करीब पैंसठ बार इस्तेमाल किया गया है।
हम्म, ओह हाँ, सोशल के, जी, राइट,
बट because सोशल साइंस एक सब्जेक्ट है तो सोशल साइंसेज भी बहुत बार इस्तेमाल किया गया है और डिज़ाइन थिंकिंग वर्ड भी इस्तेमाल किया गया है।
हम्म,
तो इसका मतलब ये है कि जब जितने भी एजुकेशनिस्ट है और जब हम लोग ये पॉलिसी की you know planning करें तो हमने रियलाइज़ किया कि डिज़ाइन थिंकिंग जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वो हमारे स्कूल और हायर स्टडीज़ में इंक्लूडेड होना चाहिए।
जी, राइट,
तो अभी आप देखेंगे अगर टेन प्लस टू की बात करें तो अभी आपके पास एक ऑप्शन है कि आप बिजनेस स्टडीज़ ले सकते हैं क्लास इलेवन और क्लास ट्वेल्व में।
हम्म, हम्म, राइट,
तो उस उन कोर्सेज़ में क्या होता है कि आपके पास ऑफकोर्स आपको मैनेजमेंट के बारे में पढ़ना पड़ेगा, क्या क्या डिफरेंट फंक्शनल एरियाज उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा, बट उसमें जो प्रोजेक्ट का कंपोनेंट है उसमें आप डिज़ाइन थिंकिंग को नो ला के उसमें आप अच्छा कर सकते हैं।
हम्म, हम्म,
जहाँ तक डिफरेंट सोर्सेज की बात है, कहाँ से students डिज़ाइन थिंकिंग बारे में ज़्यादा जान सके, तो आज के समय में बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ से आप इसके बारे में सीख सकते हैं।
राइट।
और ऐसे बहुत सारे, जैसे अगर आप यूट्यूब में भी जाके अगर आप डिज़ाइन थिंकिंग टाइप करेंगे तो आपको बहुत सारे ऐसे मटेरियल मिल जाएंगे। ऑफकोर्स उसमें आपको फ़िल्टर करना पड़ेगा कि कौन सा ऑथेंटिक है और कौन सा आपके लिए वैल्यूएबल है, तो वो एक ऑप्शन है।
जी। कौन सा? हाँ, वैल्यूएबल है, राइट।
बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो आज आपको सर्टिफिकेट कोर्सेज ऑफर कर रहे हैं। बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज डिज़ाइन थिंकिंग में आ गए हैं।
राइट।
अगर आप बात करो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपने करियर में मैं हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में जाके वहाँ पे मैंने पार्टिसिपेंट सेंटर लर्निंग कोर्स किया हुआ है बॉस्टन में।
राइट।
तो हार्वर्ड हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में भी एक अभी उनका सात हफ्ते का एक डिज़ाइन थिंकिंग का कोर्स है।
थिंकिंग का कोर्स है। जी।
हल्का सा वो कॉस्टली हो जाता है, वो डेढ़ लाख के आसपास उसकी कॉस्ट पड़ती है। तो उन वो भी ऑप्शन आपके पास है। आपका स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी अगर आप देखेंगे तो Stanford University is known for design thinking.
वो I think हाँ, one of the top right, right.
उनका जो डी स्कूल करके है, उन्होंने ये डिज़ाइन थिंकिंग को प्रमोट किया, आगे बढ़ाया, तो
D राइट. I think वहीं से स्टार्ट हुआ था डिज़ाइन थिंकिंग का whole process.
right as a course. So so अगर आप देखोगे तो वहाँ पे भी उनके पास भी आजकल ऑनलाइन सर्टिफिकेशन कोर्स है जो अवेलेबल है।
Right, right. जी।
अगर आप आईएम्स में देखोगे तो आ, मेरे ख्याल से अहमदाबाद, बैंगलोर, कलकत्ता सब में आपको एग्जीक्यूटिव education में डिज़ाइन थिंकिंग का कोर्स करने का ऑप्शन अवेलेबल है अभी, आप वो कर सकते हैं।
राइट।
बट अगर प्राइमरी आप students की बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से आजकल चैट जीपीटी भी आ गया, अगर आप चैट जीपीटी में डिज़ाइन थिंकिंग टाइप करोगे तो वो भी आपको डिटेल्स बता देगा, इन्फॉर्मेशन दे देगा।
हम्म। राइट। काफ़ी कुछ डिटेल्स दे देगा, राइट।
बट इसमें एक चीज़ ये ज़रूरी है कि आप जब इसमें शोध करना शुरू करो तो आप कोशिश करो कि आप अपने जो भी आपके आसपास जो सीनियर्स है या जो जानकार रखते हैं उनसे भी जाके डिस्कस करने की ज़रूरत है।
हम्म। करना ज़रूरी है। हम्म।
और ये कोशिश करना चाहिए कि डिज़ाइन थिंकिंग की एक बहुत अच्छी चीज़ क्या है कि because वो एक सॉल्विंग प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक है, उसको आप किसी भी कॉन्टेक्स्ट में अप्लाई कर सकते हो।
जी।
तो ये बात ये ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत ही एक विकेट प्रॉब्लम लेके शुरू करना है। जैसे बहुत बार क्या होता है कि हम लोग जब सोशल इनोवेशन की बात करते हैं तो हम लोग विकेट प्रॉब्लम्स की बात करते हैं।
जी।
तो ये विकेट प्रॉब्लम्स क्या होता है?
जी।
ये बेसिकली होता है जो प्रॉब्लम कॉम्प्लेक्स है और उसका सोल्यूशन इतना आसान नहीं है। जैसे अभी आप क्लाइमेट चेंज आप ले लो एग्जाम्पल, तो विकेट प्रॉब्लम है।
जी, राइट। चेंज एक राइट।
पॉवर्टी आप देखो तो एक विकेट प्रॉब्लम है, है ना।
हम्म।
जो health access to health care है वो भी हल्का सा एक विकेट प्रॉब्लम है, राइट।
हम्म।
बट बहुत बार क्या होता है कि students को लगता है कि ये सब जो हम लोग कॉन्सेप्ट बात कर रहे हैं वो सिर्फ बिगर प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए है, बट इन रियलिटी वैसा है नहीं।
राइट।
आप उस चीज़ का एप्लीकेशन आप छोटे से प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने के लिए कर सकते हो।
बट सो फॉर एग्जांपल अगर अ, मुझे अभी इस चेयर में बैठने में दिक्कत हो रही है तो मैं इसको भी एक प्रॉब्लम लेके सॉल्व कर सकती हूँ।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। सो फॉर एग्जांपल जैसे डिज़ाइन, जैसे स्टूडियो हो गया। अब मान लीजिए कि अगर मुझे डिज़ाइन थिंकिंग का कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई करना है कि मैं स्टूडियो में क्या क्या चेंजेस लाऊं कि वो यूज़र फ्रेंडली हो जाए।
राइट। लाऊं, राइट।
तो बहुत बार क्या होता है, जैसे मान लीजिए दूरदर्शन हुआ या कोई भी स्टूडियो हुआ जहाँ पे आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, अगर आप डिज़ाइन थिंकिंग को अप्लाई करें तो आप पहले सबसे पहले पूछना शुरू करेंगे कि जो मेरे पार्टिसिपेंट्स आ रहे हैं उनका आ, उनका कंफर्ट के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी है।
राइट। जी। राइट।
जैसे फॉर एग्जांपल बहुत बार होता है कि आप डिफरेंटली एबल्ड पर्सनस को स्टूडियो में बुलाते हैं, तो क्या आपका स्टूडियो वो डिफरेंटली एबल्ड पर्सन के लिए डिज़ाइन किया गया है, क्या वो फैसिलिटीज़ है, क्या वो बेनिफिट्स है कि नहीं है।
बुलाते हैं तो उनके लिए, लोगों के लिए, हम्म, है, राइट,
और अभी क्या हो गया, अभी टेक्नोलॉजी इतना एडवांस हो गया है कि क्या आप उस टेक्नोलॉजी के थ्रू इस्तेमाल करते हुए आप उसमें कुछ चेंजेस ला सकते हैं। तो अगेन फिर आपको देखना पड़ेगा आप चेंज किस लेवल पे सोच रहे हैं।
सोचना, राइट,
तो कुछ कुछ चीज़ें होती है जो आप प्रोडक्ट में अगर चेंजेस लाना चाह रहे हैं तो वो बहुत हद तक आसान होता है, बट जो प्रोसेस लेवल की जो इनोवेशन की बात करते हैं उसके लिए फिर आपको ज़रा सा और इन डेप्थ में जाके उसको समझ के उसमें फिर इम्प्रूवमेंट लाना पड़ता है।
जी, राइट,
और जब इनोवेशन की बात करते हैं तो हम लोग एक वो सिस्टमिक लेवल इनोवेशन की भी बात करते हैं, बिजनेस मॉडल लेवल पे भी बात करते हैं। तो डिपेंड करता है कि आप किस स्तर पे उसका आ, आ, उसको अप्लाई करके उसका सोल्यूशन लाना चाह रहे हैं।
सॉल्यूशन देख रहे हैं, हम्म,
तो जैसे मैं बोल रहा हूँ कि बच्चों को कोशिश करना चाहिए कि वो जो भी उनके फॉर एग्जांपल अगर उनके पेरेंट्स को कुछ प्रॉब्लम हो रहा है या उनके मॉम को या डैड को कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो वो इसका अप्लाई करके वो भले सोल्यूशन ना पहुँच पाए, but at least प्रोटोटाइप के लेवल पे भी चले जाएंगे तो उससे उनका लर्निंग बहुत ही अच्छा हो सकता है।
but at least एक, हाँ, तक, राइट। सो I थिंक हम ये कह सकते हैं कि डिज़ाइन थिंकिंग एक वे ऑफ लिविंग है, मोर लाइक that, कि अगर हम डिज़ाइन थिंकिंग को उस तरीके से देखना शुरू कर दें और अपने एवरीडे लाइफ में प्रॉब्लम्स को देख के डिज़ाइन थिंकिंग अप्लाई करते हैं तो वो ये एक प्रैक्टिस की तरह हो सकता है students के लिए अपने आप को तैयार करने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। सो इनफैक्ट हाँ, जैसे आई I am Ranchi में हमारी कोशिश रहती है कि हमारे जो students जो दो साल प्रोग्राम करें, जो कोई भी students जो आते हैं वो जब कॉर्पोरेट वर्ल्ड में या सोशल वर्ल्ड में कहीं पे भी जाए तो वो ऐसे सॉल्यूशंस डिराइव करे जो स्केलेबल हो, जो इम्पैक्टफुल हो।
जी, राइट,
तो उसके लिए हमने देखा है कि जब हम डिज़ाइन थिंकिंग पढ़ाते हैं तो उनका जो एक लेवल ऑफ क्यूरियोसिटी है और जो लेवल ऑफ सोल्यूशन फाइंडिंग का जो एक प्रोसेस है वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाता है। और उससे फिर हमें जो फीडबैक मिलता है कॉर्पोरेट से कि हाँ वो देख रहे कि हमारे जो students हैं वो कैसे कोलैबोरेटिवली, और because क्या है कि design thinking is also a team work, उसमें क्या है कि आपको टीम को साथ लेके चलना पड़ता है और आपको you know कुछ कुछ स्किल्स जो है वो एम्फसाइज करना पड़ता है।
हो जाता है, राइट, right, right, करना होता है, राइट।
तो
सर, तो आपने काफ़ी कुछ हमको बताया, स्किल्स के बारे में भी बताया और डिज़ाइन थिंकिंग एग्जैक्टली होता क्या है इसके बारे में हमने बात करी। अ, आ, ऐसे कौन से अच्छे कॉलेजेस हैं इंडिया में और झारखंड में अगर हम स्पेसिफिकली बात करें जहाँ जो इंटरेस्टेड है बच्चे डिज़ाइन थिंकिंग में वो ये पढ़ सकते हैं?
देखिए, एक तो आई I am Ranchi आपके पास है जो यहाँ पे आप जाके कर सकते हैं।
राइट, जी,
इसके अलावा अगर आप झारखंड में देखेंगे तो मुझे लगता है बी I T Mesra में भी शायद उनके पास कोई कोर्सेज है जो डिज़ाइन थिंकिंग में फोकस करते हैं।
जी,
जितने भी मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स है, I think अमेठी है, अदर्स जो भी कॉलेजेस है local, मेरे पास वो डिटेल लिस्ट अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, बट जहाँ तक मेरी जानकारी है वो सब कॉलेजेस में उनके पास शॉर्ट प्रोग्राम्स है जो आप डिज़ाइन थिंकिंग पे देख सकते हैं।
हाँ जी, X I S S I think, जी,
बहुत कॉलेजेस में ये एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट की तरह ऑफ़र किया जाता है।
जी, ओके, जो आप अभी ये बता रहे थे कि इंडस्ट्री सर्टिफिकेशंस हैं या एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम्स हैं।
अभी भी आप अगर आप देखोगे तो हाँ, सर्टिफिकेशन है, राइट।
जी, So professor Rohit, thank you so much. आज आपने हमें बहुत कुछ बताया हमारे स्टूडियो में कि एग्जैक्टली डिज़ाइन थिंकिंग होता क्या है, ये क्या प्रोसेस है, हम क्या फॉलो करते हैं। प्लस uh, हमें ये भी सीखने को मिला कि कौन से ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जहां हम पढ़ सकते हैं, जैसे स्टैनफोर्ड के कुछ कोर्सेज हैं, हार्वर्ड के कुछ कोर्सेज हैं। साथ ही हमारे झारखंड में आईआईएम रांची है, बीआईटी मेसरा है, जिसमें हम ये पढ़ाई कर सकते हैं। अ, तो अ, हमें आज समझ में आया कि आ, हमारी दुनिया कितनी आगे बढ़ चुकी है और स्कूल्स में भी कैसे डिज़ाइन थिंकिंग को सोशल इनोवेशन के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा है। अ, तो thank you so much professor Rohit. अ, मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी कि दूरदर्शन अब DD Jharkhand के नाम से यूट्यूब पे भी देखा जा सकता है, उसके सारे प्रोग्राम्स यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। साथ ही टाटा स्काई पे चैनल नंबर 1145 पे आप दूरदर्शन को देख सकते हैं। अ, अब अ, हम आपसे लेंगे विदा, धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली कड़ी में।
धन्यवाद, धन्यवाद।